नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का द स्टडी लाइन में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं हमेशा आप लोगों के लिए हेल्पफुल वीडियो लाते रहता हूं, तो आज हम लोग जो है पॉलिटिकल साइंस से हंड्रेड क्वेश्चंस करेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल का आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास वो नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग देखेंगे यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन, दार्शनिक राजा का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो इसका राइट आंसर होगा प्लेटो ने। ठीक है, इसे याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है श्रेणी समाजवाद का संबंध निम्नलिखित में से किस देश से रहा है? तो ब्रिटेन से रहा है। ठीक है, अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है राज्य की उत्पत्ति का दैवीय सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो जेम्स प्रथम ने किया था। याद रखिएगा, राज्य की उत्पत्ति का दैवीय सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? जेम्स प्रथम ने। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है मुख्य सतर्कता आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। ठीक है, मैं नियुक्ति से संबंधित बहुत सारे जो है वीडियो चढ़ा चुका हूँ पॉलिटिकल साइंस से, तो आप वीडियो को देख लीजिएगा। ठीक है, प्लेलिस्ट में जा करके। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन है फ्रेंड्स, संसद का चुनाव लड़ने के लिए प्रत्याशी की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो 25 वर्ष होनी चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपको थोड़ी सी जानकारी देता हूँ फ्रेंड्स, लोकसभा के लिए जो है 25 वर्ष चाहिए, ठीक है, सदस्य होने के लिए, और राज्यसभा का 30 वर्ष होना चाहिए। ठीक है, और राष्ट्रपति के लिए 35 वर्ष होना चाहिए, और प्रधानमंत्री के लिए 25 वर्ष न्यूनतम आयु होनी चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा प्रस्तावना में दो शब्द समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष जोड़े गए थे? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत, बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है भारतीय संविधान के कौन से भाग में नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन है? तो चौथा भाग में जो है नीति निर्देशक जो है तत्वों को जोड़ा गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है जस्टिस शब्द जस से निकला है, जस का संबंध किस भाषा से है? तो जस का संबंध लैटिन भाषा से है। ठीक है, अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है पंचायत समिति का गठन होता है, तो पंचायत समिति का गठन होता है प्रखंड स्तर पर। याद रखिएगा, पंचायत समिति का गठन होता है प्रखंड स्तर पर। चलिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अगला है मेरे पास खून पसीना और आंसू के अतिरिक्त देने के लिए कुछ भी नहीं है, यह कथन किसका था? तो यह कथन है चर्चिल का, याद रखिएगा। अगला है फ्रेंड्स, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यूनेस्को का मुख्यालय जेनेवा में स्थित है, इसे भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो संयुक्त राष्ट्र दिवस जो है 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। अगला देखिए फ्रेंड्स, भारत सरकार का प्रमुख विधि अधि, प्रमुख विधि अधिकारी कौन है? तो भारत के महाव्या महान्यायवादी, ठीक है, भारत का महान्यायवादी। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो योजना आयोग का अध्यक्ष जो है प्रधानमंत्री होता है। लेकिन फ्रेंड्स योजना आयोग को बदल करके अभी नीति आयोग बना दिया गया है, याद रखिएगा नीति आयोग, ठीक है, जो है प्रधानमंत्री होते हैं इसका अध्यक्ष नीति आयोग का, ठीक है। योजना आयोग को हटा दिया गया, इसके जगह पे नीति आयोग लाया गया। अगला देखिए फ्रेंड्स, भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में शुरू हुआ था, इसे भी याद रखिएगा। चलिए अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है कि संविधान के किस भाग में भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है? तो भाग तीन में किया गया है। तो फ्रेंड्स आपको मैं बता देता हूं कि मौलिक अधिकार जो है अभी वर्तमान में छः है, पहले सात था लेकिन वर्तमान में अभी छः है। तो गलती मत कीजिएगा, अगर आपसे पूछा गया, अगर क्वेश्चंस पूछा जाता है एग्जाम में तो मौलिक अधिकार कितने हैं? तो छः है, और पहले थे सात, जो कि सात में से एक को हटा दिया, किसको? संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया मौलिक अधिकार से, किसमें? चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत, इसे भी याद रखिएगा। संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया किस संशोधन के तहत? तो चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत जो है संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया, इसे भी याद रखिएगा। तो इस तरह से मौलिक अधिकार अभी छः है। अब मौलिक कर्तव्य कितने हैं? ग्यारह है, याद रखिएगा। मौलिक अधिकार छः, मौलिक कर्तव्य ग्यारह, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ में आई होगी। अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह किसने कहा था? तो लोकमान्य तिलक यानी कि बाल गंगाधर तिलक ने कहा था, बिल्कुल लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद की सदस्य कितनी है? तो पंद्रह है, याद रखिएगा। अगला है फ्रेंड्स, भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? तो सर्वोच्च न्यायालय, याद रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट। चलिए अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है संसद को भंग करने के लिए कौन सा सक्षम है, यानी कि कौन सक्षम है? तो संसद को भंग कर सकता है राष्ट्रपति, ठीक है, राष्ट्रपति के अलावा कोई भंग नहीं कर सकता संसद को, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है स्वतंत्रता संग्राम में गांधी जी ने किसान आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? तो स्वतंत्रता संग्राम में गांधी जी ने जो है किसान आंदोलन चंपारण से जो है प्रारंभ किया था, याद रखिएगा, उन्नीस सौ सत्रह। अगला देखिए फ्रेंड्स, सर उन्नीस सौ नौ में नौ के एक्ट को दूसरे किस नाम से पुकारा जाता है? तो किस दूसरे नाम से पुकारा जाता है? तो मार्ले मिंटो सुधार, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स, भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। फ्रेंड्स वीडियो को अंत तक देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं करा रहा हूँ, ठीक है, बस एक बार ध्यान से देखना है ताकि आपको इजीली याद हो जाए। अगला देखिए फ्रेंड्स, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है? तो अनुच्छेद इक्यावन ए में जोड़ा गया, याद रखिएगा, इक्यावन ए में जो है मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया है। और मौलिक कर्तव्य कितने हैं अभी वर्तमान में? तो ग्यारह है, इसे याद रखिएगा। अगला देखिए फ्रेंड्स, भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई है? तो कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार जो है गठित की गई है। चलिए आगे देखते हैं फ्रेंड्स, आगे है कि अतिरिक्त मूल्य के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? अतिरिक्त मूल्य के सिद्धांत का प्रतिपादन कार्ल मार्क्स ने किया था, याद रखिएगा, कार्ल मार्क्स ने किया था इसे। रॉलेट एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था? तो 1919 में रॉलेट एक्ट पारित हुआ था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो दिल्ली में हुआ था, इसे भी याद रखिएगा। वर्तमान में भारतीय संविधान के कुल कितने भाग हैं? अभी वर्तमान में 22 कुल भाग है, इसे याद रखिएगा, कुल 22 भाग है। चलिए अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है किस कांड के कारण, किस कांड के कारण सहयोग असहयोग आंदोलन बंद करना पड़ा था? वही चौड़ी चौरी चौरा कांड हुआ था, ठीक है, इसी कारण जो असहयोग आंदोलन को बंद करना पड़ गया था, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स, अस्थायी संसद द्वारा भारत में कब तक अस्तित्व में रहती है, रही है? अस्थायी संसद भारत में कब तक अस्तित्व में रही है? तो अस्थायी संसद जो है 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन तक जो है रही है। अगला देखिए फ्रेंड्स, योजना आयोग का प्रतिस्थापना किससे हुआ है? तो नीति आयोग, याद रखिएगा, अब जो है नीति आयोग हो गया है योजना आयोग के स्थान पर, ठीक है, जैसा कि मैंने आपको ऊपर में भी बताया था। अगला देखिए फ्रेंड्स है उपराष्ट्रपति को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व पद से हटाने का अधिकार किसको है? तो सांसद को, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भारतीय रा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो एनी बेसेंट थी, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। अगला देखिए फ्रेंड्स, महात्मा गांधी द्वारा चंपारण सत्याग्रह शुरू हुआ था, चंपारण सत्याग्रह 1917 में शुरू किया गया था, याद रखिएगा, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। मैं आपको जितना क्वेश्चंस करा रहा हूँ बहुत ही एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान से देखिएगा और अच्छा लगने पर, पसंद आने पर लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स, संपत्ति संबंधी ट्रीटशिप के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो महात्मा गांधी ने किया था, याद रखिएगा। अगला फ्रेंड्स, जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री की कार्य अवधि होती है, जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री की कार्य अवधि छः वर्ष होती है, ठीक है, लेकिन जम्मू कश्मीर में अभी जो है मुख्यमंत्री नहीं है, राष्ट्रपति शासन है। अगला देखिए फ्रेंड्स है आज़ाद हिंद फौज, आज़ाद हिंद फौज कब सक्रिय हुआ? तो 1942 में आज़ाद हिंद फौज जो है सक्रिय हुआ था। अगला है फ्रेंड्स, भारतीय लोक प्रशासन संस्थान की स्थापना कब हुई थी? तो मार्च उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। चलिए अगला देखिए फ्रेंड्स, न्यायिक पुराण पूरा पुनरावलोकन का सिद्धांत, न्यायिक पुनरावलोकन का सिद्धांत भारत के किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है, याद रखिएगा। राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है फ्रेंड्स, ये होता है अमेरिका से ही लिया गया है, ठीक है। चलिए अब मौलिक अधिकार भी फ्रेंड्स अधिकार से अमेरिका से ही लिया गया है। अगला देखिए फ्रेंड्स है, भारत की स्वतंत्रता के समय, स्वतंत्रता के समय जनरल गवर्नर कौन था? ठीक है, यानी कि गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड माउंटबेटन था भारत की स्वतंत्रता के समय में, ठीक है। चलिए अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है कि गुट निरपेक्ष वैदेशिक नीति का प्रतिपादन किसने किया था? तो जवाहरलाल नेहरू ने किया था, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, आमतौर पर भारत के प्रधानमंत्री होते हैं लोकसभा के सदस्य, बिल्कुल राइट है। आपको बताना है फ्रेंड्स क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है फ्रेंड्स कि लोकसभा में वर्तमान में कुल कितनी सीटें हैं, याद रखिएगा। बताइएगा आप कमेंट बॉक्स में वर्तमान में जो लोकसभा की कितनी सीटें होती है, हैं आपको बताना है। चलिए अगला है फ्रेंड्स, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान के संशोधन की प्रक्रिया है? तो किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में जो है संविधान के संशोधन की प्रक्रिया है, याद रखिएगा। भारत गणतंत्र कब बना? तो भारत गणतंत्र बना 26 जनवरी 1950 को गणतंत्र बना था। अगला देखिए फ्रेंड्स है, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्य के स्तर पर राज्यपाल करता है, याद रखिएगा। ये हमेशा याद रखिएगा फ्रेंड्स, केंद्र के स्तर पर जो है हमेशा अधिक से अधिक जो है राष्ट्रपति करते हैं और अधिकतम जो है राज्य की, अगर राज्य की बात की जाए तो राज्यपाल ही करते हैं, याद रखिएगा। और राज्यपाल की नियुक्ति कौन करते हैं फ्रेंड्स? तो राष्ट्रपति करते हैं, याद रखिएगा। राज्यपाल की राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा। अगला फ्रेंड्स, विधान परिषद के कितने सदस्य प्रत्येक दूसरे वर्ष अवकाश ग्रहण कर, करते हैं? तो एक बटा तीन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है प्राकृतिक अवस्था में मानव जीवन सूना निर्मल निष्कृष्ट अल्पजीवी था, यह कथन किसका है? तो हॉब्स का है, याद रखिएगा। अगला है फ्रेंड्स, समाजवाद का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो समाजवाद का जो संबंध है श्रमिक से है, याद रखिएगा इसे भी। चलिए अगला है फ्रेंड्स, संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानवे में किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा की गई थी। अगला है, आम आदमी पार्टी का स्थापना कब हुआ था? तो आम आदमी पार्टी का स्थापना छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सॉरी दो हज़ार बारह को भी थी, छब्बीस नवंबर दो हज़ार बारह को भी थी। अगला देखिए फ्रेंड्स, गरीबी हटाओ के नारे के साथ किसका नाम जुड़ा है? तो इंदिरा गांधी का नाम जुड़ा है, याद रखिएगा। अगला है फ्रेंड्स, वर्तमान समय में लोकसभा की पाँच सौ तैंतालीस सीटों में से कितनी सीटें अनुसूचित जाति के लिए है? तो चौरासी सीटें, याद रखिएगा। चलिए अगला है फ्रेंड्स कि भारत छोड़ो आंदोलन कांग्रेस ने कब शुरू किया था? तो 1942 में किया था। अगला है फ्रेंड्स, भारत के राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मंत्रिमंडल की सलाह मानने को बाध्य है? तो चौहत्तरवें अनुच्छेद के अंतर्गत, ठीक है, 74। अगला है फ्रेंड्स, भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, याद रखिएगा। भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला है फ्रेंड्स, भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? तो 24, याद रखिएगा। भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? 24। अगला बताइए फ्रेंड्स, अगला है गरीबी हटाओ के नारे के साथ किसका नाम जुड़ा है? तो इंदिरा गांधी का, मैंने आपको पहले भी ऊपर बताया। मंत्रिपरिषद में कितने स्तर के मंत्री होते हैं? तो 3 स्तर के मंत्री होते हैं, ठीक है।
और ये भी याद रखिएगा फ्रेंड्स, भारत में तीन प्रकार से जो है आपातकाल लगाया जाता है, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण पंद्रह जून को मना, सॉरी, पाँच जून को मनाया जाता है। अगला है फ्रेंड्स, भारत में राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसके समक्ष पेश करेंगे? तो उपराष्ट्रपति के समक्ष पेश करेंगे, इसे याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। राष्ट्रपति अगर अपना त्याग पत्र देगा फ्रेंड्स तो किसको देगा? उपराष्ट्रपति को। और उपराष्ट्रपति किसको देगा? तो राष्ट्रपति को। दोनों उल्टा होता है, ठीक है। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को सौंपेगा और उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को सौंपेगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है, भारत में किसकी स्वीकृति के बिना कोई भी सरकारी खर्चा नहीं किया जा सकता? तो संसद की स्वीकृति के बिना कोई भी सरकारी खर्चा नहीं हो सकता है। अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है चौसठवें, चौसठ चौसठ नंबर का देखिए फ्रेंड्स, संविधान के कौन से संशोधन द्वारा संविधान में नागरिकों को मौलिक कर्तव्य से जोड़े गए हैं? तो सर उन्नीस सौ छिहत्तर के बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत जो है मौलिक कर्तव्य जोड़े गए हैं, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स है कि भारतीय संविधान में अनुच्छेदों की कितनी संख्या है वर्तमान में? तो 445, ठीक है फ्रेंड्स। ऐसे तीन सौ पंचानवे ही मान्य है, लेकिन अभी जो है 445 हो गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला है कि संविधान के किस भाग में मूल अधिकार का उल्लेख है? तो भाग तीन में मूल अधिकार का जो है उल्लेख है, यानी कि मौलिक अधिकार का उल्लेख है। अगला है फ्रेंड्स, किन राज्यों में साझा उच्च न्यायालय है? याद रखिएगा, तो इसका राइट आंसर होगा महाराष्ट्र वो गोवा। अगला फ्रेंड्स, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री। ऊपर ही मैंने कर लिया, जैसा कि अभी आप जानते होंगे कि हमारे देश का प्रधानमंत्री कौन है, तो नरेंद्र मोदी जी हैं, ठीक है। अगला है, कोई वित्तीय बिल प्रस्तावित हो सकता है लोकसभा, केवल लोकसभा में, याद रखिएगा, कोई वित्तीय बिल प्रस्तावित होगा तभी कब, जब वो केवल लोकसभा में ही पारित होगा, ठीक है। अगला फ्रेंड्स, छः वर्ष की आयु से चौदह वर्ष की आयु के बीच के सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार है, मूल अधिकार है, याद रखिएगा, ये मौलिक अधिकार है। अगला है फ्रेंड्स, भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है, याद रखिएगा। अगला है, महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन के दौरान किसने अपनी वकालत छोड़ दी थी? तो मोतीलाल नेहरू ने, याद रखिएगा इसे। चलिए अगला है फ्रेंड्स कि मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में वर्णित है? तो भाग तीन में। अगला है, कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो कांग्रेस के संस्थापक थे ए ओ ह्यूम, याद रखिएगा इसे, ए ओ ह्यूम। अगला है फ्रेंड्स, प्रथम राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा के समय देश के राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। अगला देखिए फ्रेंड्स है, राज्य अच्छे मार्ग में बाधाओं की बाधा है, यह कथ, यह कथन किसका है? तो टी एच ग्रीन का है, याद रखिएगा इसे भी। अगला है फ्रेंड्स, भारतीय संविधान निर्मात्री परिषद की प्रथम बैठक हुई थी तो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। अगला है फ्रेंड्स, गांधी जी ने सर्वप्रथम भारत में सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया था? चंपारण में किया था। कब किया था? तो 1917 में, इसे भी याद रखिएगा। चलिए अगला है फ्रेंड्स, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष था तो कौन था? तो डब्ल्यू सी बनर्जी, याद रखिएगा इसे। अगला है फ्रेंड्स, भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित किया गया है? तो अनुच्छेद 19 में वर्णित है स्वतंत्रता का अधिकार। अगला फ्रेंड्स, भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च होता है तो ये होता है राष्ट्रपति, याद रखिएगा सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? राष्ट्रपति, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स है, संविधान सभा ने भारत के संविधान को कब स्वीकृत किया था? तो संविधान सभा ने भारत के संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकृत किया था। लागू कब हुआ था? तो 26 नवंबर 1950 को लागू हो गया था ऑल इंडिया में। लेकिन भारत के संविधान को कब स्वीकार किया गया था संविधान सभा में? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। ये पॉइंट याद रखिएगा, याद रखिएगा इसको। बहुत से बच्चे गलती करके आ जाते हैं, 26 जनवरी 1950 मार के आ जाते हैं, लेकिन स्वीकार करने की बात कही गई यहाँ पे, लागू करने की बात नहीं कही गई है, इसलिए इसे याद रखिएगा। उम्मीद है आप आगे से मत भूल, नहीं भूलिएगा, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था संविधान सभा के द्वारा, याद रखिएगा संविधान सभा के द्वारा जो है चुना गया था। अगला है फ्रेंड्स, सीमांत गांधी के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो सीमांत गांधी के नाम से जाने जाते हैं खान अब्दुल गफ्फार खान। बिल्कुल, ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है फ्रेंड्स, विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान किस देश का है? तो भारत का है। भारत का संविधान बनने में कितना समय लगा था? दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है कि भारत का संविधान बनने में कितना समय लगा? तो दो वर्ष लगा, ग्यारह महीनों लगा और अठारह दिन लगा। इसे याद रखिएगा। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? दिल्ली में हुआ था। अगला है, राज्य की नीति निर्देशक तत्व किस देश के संविधान के आधार पर निर्मित किए गए हैं? तो आयरलैंड के, इसे भी याद रखिएगा। अगला फ्रेंड्स, राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ है। अगला बताइए फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा उत्तर सत्र, यानी कि शून्यकाल का अर्थ क्या है? बारह बजे के बाद का, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स है कि राज्यसभा की बैठक, राज्यसभा की बैठकों का सभापतित्व कौन करता है? तो उपराष्ट्रपति, याद रखिएगा। राज्यसभा का जो फ्रेंड्स होता है सभापति वो उपराष्ट्रपति ही होता है, ठीक है, याद रखिएगा इसे। चलिए अगला है फ्रेंड्स, संघीय कार्यपालिका उत्तरदायी होती है लोकसभा के प्रति। अगला है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है कौन? राष्ट्रपति। मैंने आपको बताया था कि अधिकतर जो है राष्ट्रपति ही नियुक्ति करते हैं। अगला देखिए फ्रेंड्स है कि राष्ट्रपति किसकी सलाह पर किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं? तो प्रधानमंत्री, ठीक है। राष्ट्रपति किसकी सलाह पर? तो प्रधानमंत्री की सलाह पर करते हैं राज्यपाल की नियुक्ति। ऐसे देखा जाए फ्रेंड्स, मैं आपको एक इम्पोर्टेंट जानकारी देता हूँ, शायद आप लोगों को पता नहीं होगा। जितने भी नियुक्तियाँ होती है, चाहे रक्षा मंत्री हो, वित्त मंत्री हो या किसी न्यायालय के न्यायाधीश हो, उन सभी में, उन सभी का जो निर्णय लिया जाता है वो प्रधानमंत्री ही लेते हैं। बस राष्ट्रपति उस पर जो है अपना सहमति व्यक्त करते हैं। प्रधानमंत्री ही सारा लिस्ट बनाते हैं, सभी का नाम उसमें लिखते हैं, मेंशन करते हैं, उसके बाद राष्ट्रपति के के पास जा कर के उस पर जो है सहमति प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है।
वास्तविक जो है प्रधानमंत्री नियुक्त करते हैं, ठीक है, लेकिन इसमें राष्ट्रपति का सलाह जो जरूरी होता है, ठीक है। अगला फ्रेंड्स, भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स है, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो राज्यसभा का मैंने आपको अभी भी बताया ऊपर में कि उपराष्ट्रपति होता है, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स, जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता भी नहीं होती, यह कथन किसका है? लॉक का है। चलिए अब हम लोग धीरे धीरे अंतिम की ओर बढ़ रहे हैं फ्रेंड्स। अगला है क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? तो हेग में, याद रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? हेग में। अगला है फ्रेंड्स, किसी क्षेत्र में को अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसे है? तो राष्ट्रपति को यह अधिकार है किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित और अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति को बांटने का अधिकार। अगला और अगला है फ्रेंड्स कि किस संवैधानिक संशोधन यानी किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा गोवा का राज्य का दर्जा प्रावधान है? तो छप्पनवां, याद रखिएगा। अगला है फ्रेंड्स, फूट डालो और राज करो की नीति अपनाई थी किसने? लॉर्ड कर्जन ने, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने आपको कुल हंड्रेड क्वेश्चंस कराया। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा छोटा सा प्यारा सा कमेंट जरूर अंत में करें कमेंट बॉक्स में जाकर के, और वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दें और शेयर भी कर दें। आपका लाइक मेरा मनोबल बढ़ाता है। मैं इसी तरह का आप लोगों के लिए वीडियो डेली लाते रहता हूँ। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपके पास वो नोटिफिकेशन पहुँच पाए। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं इसी तरह का इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर के आऊँगा फिर से। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।